Hello everyone, आज हम लॉ ऑफ टॉर्ट्स का जो केस डिस्कस करने वाले हैं वो केस Negligence पर बेस्ड है, जिसमें liability common law and statutory law दोनों के बेसिस पे हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जो केस डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और लैंडमार्क केस है, जिससे हमें तीन प्रिंसिपल्स मिले। इस केस का नाम है डोनोग्यू वर्सेस स्टीवन। तो यहाँ पे क्या होता है कि एक जो पर्सन होते हैं, जो प्लेंटिफ, वो एक अपनी फ्रेंड के लिए, मिसेस डोनोगे के लिए क्या करते हैं, आ, एक जिंजर बियर की बॉटल लेने जाते हैं। इस केस को सबसे पहले जिंजर बियर बॉटल के नाम से भी जाना जाता है और स्नेल केस के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें हम बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे इस केस के फैक्ट के, जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे वो जिंजर बियर की जो बॉटल होती है वो एक पर्सन ए लाता है, वो लाता है डोनोग्यू के लिए, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही वो डोनोग्यू उसको पीती हैं, उसमें देखती हैं कि उसमें एक स्नेल होता है, वो तैर रहा होता है। तो वो बॉटल पहले ऐसे होती है कि उसको बिना खोले उसको डिस्कवर करना थोड़ा मुश्किल होता। तो यहाँ पे जैसे उसको कंज्यूम करती हैं तो उसके बाद यहाँ पे उनको उनको थोड़ी सी उनकी हेल्थ में इश्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो है वो कंपनसेशन के लिए क्लेम करते हैं। तो कंपनसेशन के लिए वो क्लेम करते हैं। तो इसमें जो डिफेंडेंट होते हैं, डिफेंडेंट का ये कहना होता है कि सबसे पहली चीज़ तो ये जिसने ख़रीदा था प्रोडक्ट, जिसने लिया था, वो उस पर्सन को कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ है, तो इसीलिए हमारी लाइबिलिटी नहीं बनती है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे जो ये होती है, जो कंपनी होती है, जो मेन जो इसको बनाती है, वो कहती है कि यहाँ पे एक तो हमारी लाइबिलिटी इससे नहीं है, दूसरी चीज़ जिस शॉपकीपर ने उसको मतलब सेल किया है तो यहाँ पे हो सकता है उसकी लाइबिलिटी बने, लेकिन हमारी यहाँ पे कोई लाइबिलिटी नहीं है। तो यहाँ पे वो मुकर जाती है अपनी बात से। लेकिन जो डोनोग्यू होते हैं, जब वो आगे आगे अपने केस को प्रोसीड करते हैं तो वहाँ पे जो लॉर्ड एटकिन हैं, इनका नाम इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट है। तो यहाँ पे वो कुछ प्रिंसिपल्स देते हैं। तो पहला जो प्रिंसिपल है रेस इप्सा लोक्विटर। रेस इप्सा लोक्विटर का जनरली मतलब क्या होता है कि जब कोई चीज़ आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, वो आपको करंटली विजिबल दिखाई दे रही है, ठीक है। करंटली विजिबल, जैसे कि मेरे हाथ में कांच का गिलास है, मैंने उसको फोड़ दिया, मैंने उसको गिरा दिया, वो टूट गया। तो यहाँ पे सामने वाला जो पर्सन देख रहा है उसे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, उसे पूरा एक्ट पता है। तो यानी कि जब कुछ चीज़ देख के हमें उसके बारे में क्लियरली पता चल जाए, that is res ipsa loquitur, यानी कि थिंक इटसेल्फ, it speak, खुद से बोलती है। तो यहाँ पे जो Negligence है, Negligence इस केस में हम क्लियरली विजिबली देख सकते हैं कि Negligence यहाँ पे मैन्युफैक्चरर जो है कंपनी उसकी तरफ से है कि उसमें स्नेल जो है वो तैर रहा था, तो यहाँ पे वो उनको क्या करना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए था। तो ये Negligence है, Negligence जो है वो पनिशेबल है टॉर्ट में। अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि Negligence तो है, लेकिन Negligence कब होती है, जब आपकी ड्यूटी उसका ख्याल रखने की होती है। ड्यूटी उसका ख्याल रखने की होती है। तो क्या इस केस में जो मैन्युफैक्चरर है यानी जो डिफेंडेंट कंपनी है, क्या उसकी लाइबिलिटी यहाँ पे थी, उसकी ड्यूटी थी कि वो यहाँ पे इस चीज़ को केयर करे कि कोई भी ऐसा हार्मफुल प्रोडक्ट, हार्मफुल चीज़ ना जाए जिसको कंज्यूम करने के बाद जो कस्टमर है उसकी हेल्थ में आ, कुछ भी फ़र्क पड़े। तो सबसे पहले यहाँ पे ड्यूटी ऑफ केयर, ये केस नहीं है, केयर है। ड्यूटी ऑफ जो केयर है आ, उसका कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिया कि जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर कंपनी है उसकी ये ड्यूटी होगी, ड्यूटी ऑफ केयर कि वो अपने हर कस्टमर का ख्याल रखे। अब यहाँ पे कस्टमर जो है यहाँ पे सिर्फ वो पर्सन नहीं है जो उसको परचेज कर रहा है, परचेज कर रहा है वो पर्सन नहीं है, बल्कि वो पर्सन भी है जो उसकी सर्विस जो है उसका इस्तेमाल कर रहा है, उसको यूज़ कर रहा है। नेबरहुड, इसके साथ प्रिंसिपल भी आया, यहाँ पे प्रिंसिपल की स्पेलिंग गलत टाइप है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। तो ने, नेबरहुड का प्रिंसिपल जो है वो यहाँ से आया और इसी केस से पहली बार नेबरहुड का प्रिंसिपल आया कि नेबर आप किसको कहेंगे, नेबर आप किसको कहेंगे, यानी कि एक पर्सन जो है, जैसे इस केस में जिस पर्सन ने जिंजर बियर की बॉटल खरीदी उसने उसको पिया नहीं, उससे उसको कोई इफेक्ट नहीं हुआ, बट जिस पर्सन ने उसको पिया, जिसने उसे खरीदा भी नहीं था, उस पर्सन को यहाँ पे क्या हुआ, इफेक्ट हुआ और वो पर्सन क्लेम करता है, ठीक है। तो इसको लेकर डिफेंडेंट पार्टी भी ये कहती है कि जिसने इसको खरीदा था उसने क्लेम नहीं किया है बल्कि दूसरे पर्सन ने किया है। तो यहीं से नेबरहुड का कॉन्सेप्ट सामने आता है कि अगर आपकी एक्टिविटी से, यहाँ पे एक पर्सन है, अगर उसकी किसी एक्टिविटी से कोई आसपास को कोई भी पर्सन इफेक्ट हो रहा है तो वो उसका नेबर कहलाएगा। जनरली अगर आपके जो नेबर है, मान लो वहाँ से वो अपने घर के पास से क्या कर लें, पूरी दीवार खड़ी कर लें और आपको आने जाने ना दें, वो भी क्या है, अगर आप उनके एक्ट्स इफेक्ट हो रहे हो, आप नेबर हो, तो नेबर्स में ऐसी चीज़ें होती हैं कि एक दूसरे के एक्ट से वो काफ़ी ज़्यादा क्या करते हैं, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इफेक्ट हो जाते हैं। तो ये नेबरहुड का प्रिंसिपल यहाँ पे सामने आया। तो इस केस में ये बोला गया कि केस प्रॉपर Negligence का केस है और इस केस में जो है कंपनसेशन कोर्ट अलाउ करती है और बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है ये। अब इसके साथ यहाँ पे हम एक और केस पढ़ेंगे, ये केस भी Negligence पर बेस्ड है, Municipal Corporation of Delhi versus Subhagwati, Subhagwanti case. ये 1966 का केस है, इसे क्लॉक टावर केस भी कहते हैं। इस केस में क्या हुआ था कि दिल्ली के चांदनी चौक के मेन बाज़ार में ये क्लॉक टावर लगा हुआ था। तो ये काफ़ी पुराना था, अराउंड सत्तर अस्सी साल पुराना। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये सडनली कोलैप्स हो जाता है और उसके गिरने की वजह से काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं, अब वो क्या, काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो घायल हो जाते हैं। जब काफ़ी ज़्यादा लोग घायल हो जाते हैं, कुछ लोग मर जाते हैं, तो यहाँ पे जो मर जाते हैं, अब क्वेश्चन ये आता है उनके परिवार को कंपनसेशन क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अभी देखने वाली बात ये है कि जो टावर यहाँ पे होता है, क्लॉक टावर, ये गवर्न किया जा रहा होता है, कंट्रोल में होता है एमसीडी के, दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के। तो यहाँ पे दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का ये की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी इस तरह की जो बिल्डिंग्स हैं या जो भी इस तरह की चीज़ें हैं उन सभी का वो ख्याल रखे जो उसके अंडर में आती है। और ये जो बिल्डिंग थी, ये जो क्लॉक टावर था, टावर था ये अस्सी साल पुराना था। जनरली क्या होता है, ऐसे जो टावर्स होते हैं उनकी फोर्टी अराउंड या फिफ्टी अराउंड जो भी है एक पर्टिकुलर साल तक वो चलते हैं, और अगर इतने साल तक आप उसे चला भी रहे हो तो उसमें मेंटेनेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। बट स्टिल आफ्टर मेंटेनेंस जो है एटी ईयर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, उसको प्रॉपर पोजिशन में रहने के लिए वो कभी भी गिर सकता है। तो यहाँ पे एक था कि एक कॉमन प्रिज्यूम्पशन है कि चीज़ दिख रही है आप इतनी पुरानी है, अगर वो किसी के ऊपर भी गिरेगी तो वो उसके लिए बहुत ज़्यादा मतलब सीरियसली उसको इंजर्ड कर देगी। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग मरे हैं। तो यहाँ पे एमसीडी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो इस चीज़ का ध्यान रखे कि जो भी ये मतलब क्लॉक टावर है ये ठीक है या नहीं है। और ऐसे केस में ये एमसीडी के अंडर में आता है। तो रेस इप्सा लोक्विटर जो हमने अभी प्रीवियस केस में देखा है, इसका क्या मतलब होता है कि जब चीज़ें खुद से ही बता देती हैं, आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस केस में जो एमसीडी की Negligence है वो एकदम क्लियर है और यहाँ पे एमसीडी जो है इनके फैमिली मेम्बर्स को कंपनसेशन पे करेगी। इसके बाद हम एक छोटा सा केस और करेंगे। आ, ये पिना में ये Pinnamaneni Narasimha Rao versus Gundavarapu Jayaprakasu 1990 का केस है। ये आ, ये भी अगेन इंपॉर्टेंट केस है। इसके बाद दो केसेस और हमें करने हैं, तो उनमें थोड़ा थोड़ा जो है वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का रोल टच करेगा। तो ये केस अगर आप चाहें तो बहुत थोड़ा सा अगर आपको कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट पे Negligence या मेडिकल Negligence पे कोई केस आता है तो आप यहाँ पे मेडिकल Negligence के साथ इस केस को वहाँ पर भी आप कोपरा में रेफर कर सकते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के क्वेश्चन में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है ये दोनों, जैकब मैथ्यू और पिन्नामेनी केस वाला। तो इसमें क्या होता है, एक सत्रह साल का बच्चा होता है, इसके बहुत ज़्यादा डेप्थ में फैक्ट जानने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें देखेंगे तो इसमें जो ऑपरेशन करने वाले सर्जन होते हैं और एनेस्थेटिस्ट होते हैं, तो उन दोनों के अगेंस्ट यहाँ पे केस चलता है। तो वो ऑपरेट करते हैं गलत तरह से, और उसके बाद जब वो इस कंडीशन में नहीं होता एनेस्थेशिया के बाद भी कि उसको उसकी बॉडी से एक जो पार्ट यहाँ पे जिस चीज़ का उसको ऑपरेशन करना होता है उसको रिमूव किया जाए, बट स्टिल वो सब करते हैं, तो जिसकी वजह से उसे इरिपेरेबल क्या होती है, इंजरी हो जाती है ब्रेन में। तो यहाँ पे वो जो इरिपेरेबल इंजरी होती है सर्जन और एनेस्थेटिस्ट की गलती की वजह से, ठीक है, यहाँ पे जो है एनेस्थेटिस्ट और डॉक्टर इनकी Negligence की वजह से इरिपेरेबल डैमेजेस जो इरिपेरेबल जो यहाँ पे इंजरी होती है उसके लिए यहाँ पे कोर्ट कुछ गाइडलाइंस देता है। कुछ बातें यहाँ पे सामने आती हैं, जैसे कि रीजनेबल डिग्री ऑफ केयर, कि कितनी डिग्री तक आप कुछ चीज़ को रीजनेबल होकर सोच सकते हैं। तो इस केस में जब एनेस्थेशिया उसको दिया ऑपरेशन से पहले, तो ये चीज़ एनेस्थेटिस्ट ने क्लियर नहीं की डॉक्टर को, सर्जन को, कि आप उसको जो है ये ऑपरेशन करके जो आप पार्ट निकालोगे उसके बाद इसको प्रॉपर जो हमेशा के लिए वो इरिपेरेबल जो है वो डैमेजेस को हो जाएंगे। इस चीज़ को लेके दोनों को क्लियरिटी नहीं थी। और इस केस में कोर्ट ने कहा कि एक प्रोफेशनल एक प्रोफेशनल नॉलेज होती है कि एक पर्सन के पास अपने प्रोफेशन की एक रिक्विसाइड नॉलेज होनी चाहिए, एक इनफ नॉलेज होनी चाहिए कि जब वो किसी चीज़ को ऑपरेट कर रहा है, कोई ऑपरेशन कर रहा है, कोई सर्जन हो या कोई भी पर्सन हो, तो यहाँ पे जब उसके पास सफिशिएंट नॉलेज हो तभी वो उस चीज़ को ऑपरेट करे। और ऐसे केस में जब उसको इंजरी हुई है तो वो सिर्फ मेडिकल Negligence के लिए यहाँ पे कोर्ट नहीं जा सकता, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में भी वो हेल्प ले सकता है एज ए कंज्यूमर, क्योंकि कोई भी पर्सन जो है, कंज्यूमर क्या है, एक पेशेंट जो है वो भी कंज्यूमर है। अगर वो किसी गवर्नमेंट या प्राइवेट हॉस्पिटल में कोई सर्विस दे रहा है और उसको गलत ट्रीटमेंट दिया जाता है तो गलत ट्रीटमेंट के बाद वो यहाँ पे क्या कर सकता है, कोई भी एग्रीव्ड जो पेशेंट है वो कंपनसेशन के लिए क्लेम कर सकता है, उसे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर में कंपनसेशन मिलेगा। Thank you.